नमस्कार आप देख रहें नेक्स नाइन न्यूज और मैं हूँ आपके साथ दिनेश कुमार लगातार पांच राजों के एकजिट पोल वापस एक बार सामने आने के बाद तमाम राजनेतिक पार्टी अपनी अपनी सरकार बनावे का दावा ठोक रही है ऐसे में आम बात करें में 36 गड़ राजे की जहां पर वर्तमान में कांउप पार्टी की सरकार है اور भुपेश भगेल वर्तमान में ज्रीशिजर मंद्री नरहीं तक भाज़पा का वहाँ पर साशन रहा और रमन सिंग 37 गड़ के मुख्यमंत्री रहे 2018 के चुनाओं में भाज़पा को करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा और 66 सीटों के साथ 2018 में कॉंग्रेस पार्टी ने वापसी करते हुए एक तरीके से भुपेस बगेल को वहाँ पर मुख्यमंत्री बनाया था आपको बता दें कि चुनाओं से पहले मुख्यमंत्री भुपेस बगेल तमाम योजनाओं का दावा ठोकते हुए नजर आये उन्होंने कहा कि वह लगातार पार्टी के लिए काम कर रहे हैं निश्चित तोर पर एक ऐसा माहोल तयार किया गया जिसके बाद भुपेस बगेल की सरकार में वापसी हो सके चाहे धान का मुद्दा हो चाहें बेरोजगारी का मुद्दा हो तमाम इन मुद्दों पर जैसे ही उन्होंने बेरोजगार लोगों को मुआवज़ा भत्ता देने का एलान किया वहीं जो किसान थे उनको MSP पर फसल खरीद की भी गारंटी दी इसके अलावा गरहनियों समेथ 17 और बुजुर्ग गड़ के पूर मुख मंतरी रमन सिंग आज हम बताएंगे आपको कि रमन सिंग और उनकी पतनी कितनी संपती के मालिक हैं और क्या क्या उनके पास जो चुनावी हल्प नामे में पेश किया गया है तो कितनी संपती चल अचल संपती का क्या बेवरा है आपको बता दें रमन सिंग की पतनी के पास करीब 235 तोले सोना बताए जा रहा है और इसकी कीमत लगबग 90 लाख रुपए है वहीं उनके पास 18 किलो चांदी है जिसकी कीमत 6,70,000 रुपए बताई जा रही है वहीं साड़े साथ कैरेट हीरे के जौारात हैं जिनकी कीमत लगबग 11,25,000 रुपए उन्हों ने अपनी जो चुना में 30 एकड किर्शी योग भूमी है जिस पर उनका जो मालिकाना हक है वो बताया जा रहा है वहीं दूसरी तरफ रमन सिंग की यदि संपत्ति की बात की जाए तो 57 तोला सोना रमन सिंग के पास है जिसकी कीमत 50 लाख रुपए के लगबग बताई जा रही है वहीं 4 किलो चां में उनके पास साथ दसमलो एक नो एकड कर्शी योग भूमी है जिसका मालिकाना हक 36 गड के पूर मुख्यमंत्री रमन सिंग के पास है तो कहीं ना कहीं रमन सिंग एक तरीके से बड़े कद्दा और नेता बीजेपी के देखे जाते हैं 15 सालों तक वो 36 गड में बीजेपी क रेस में बने हुए हैं बहराल आपको बता दे कि एकड़िट पोल के नतीजों में करीब 50 फिस्दी का अंतर है भाजपा और कॉंग्रेस में भाजपा एक बार फिर से बड़ी बड़े मार्जन से बिचरती नजर आ रही है जबकि कॉंग्रेस पार्टी सत्ता में वापसी करत नजर आ रही है तो वहराल इस खबर में फिलहाल के लिए इतना ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए नेक्ट नाइन न्यूज